हाय गाइज, तो फिर से एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि WordPress में custom CSS and custom JavaScript हम कैसे ऐड करेंगे, क्योंकि जब भी हम WordPress के साइट को बनाते हैं ना, तो वहाँ पे जो भी पेज बिल्डर को हम यूज करते हैं, जैसे कि एलिमेंटर प्रो या एलिमेंटर या डब्ल्यूपी बेकरी, तो उसमें कभी-कभी ऐसे डिजाइन की नीड होती है हमें जो एलिमेंटर में या जो भी पेज बिल्डर है उसमें नहीं होता है, उसका ऑप्शन ही नहीं होता है, ठीक है। तो वहाँ पे हमें CSS लिखना होता है मैनुअली, जिसको हम Custom CSS बोलते हैं, ठीक है। तो मैं आज के वीडियो में बताऊंगा कि Custom CSS हम कैसे लिखेंगे। दो तरीके से बताने वाला हूं, एक तो प्लगइन को यूज करके, प्लगइन को यूज करके कैसे हम Custom CSS और JS लिखेंगे, और सेकेंड बिना प्लगइन को यूज करके Custom CSS को हम कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो गाइज इन सारी चीज़ों के लिए चलना होगा हमारे WordPress के डैशबोर्ड में। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे WordPress के डैशबोर्ड में मैं आ गया हूँ। यहाँ पे सिंपली प्लगइन पे जाना है, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है। सबसे पहले हम प्लगइन मेथड को देख लेते हैं और सिंपली यहाँ पे सर्च करना है CSS। जैसे यहाँ पे मैंने CSS लिख के सर्च किया तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो दिख रहा है ना CSS and JS, simple custom CSS and JS, ये वाला जो प्लगइन आपको दिख रहा होगा, इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद इसको एक्टिवेट कर लेना है। तो गाइज प्लगइन जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा यहाँ पे Custom CSS and JS, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको ऊपर दिखेगा add CSS code, add JS code, add HTML code. तो इससे आप HTML भी लिख सकते हैं। मैं वहाँ पे स्टार्टिंग में बोलना मिस हो गया मेरे से, आप HTML भी इससे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो भी ऐड करना है, जैसे मुझे CSS ऐड करना है तो ऐड CSS पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी CSS आपको लिखना है यहाँ पे CSS आप लिख लीजिए और फाइल का कुछ नाम दे दीजिए और उसका कुछ सेटअप होता है यहाँ पे, जैसे कि एक्सटर्नल फाइल, इंटरनल फाइल, और यहाँ पे आप CSS को कहाँ पे कॉल कराना चाहते हैं, हेड टैग में मतलब कि हेडर में कॉल कराना चाहते हैं या फुटर में कॉल कराना चाहते हैं। और यहाँ पे जो है वेयर इन the site, कि साइट में आप कहाँ पे इसको अप्लाई करना चाहते हैं, फ्रंट एंड साइड में इसको अप्लाई करना चाहते हैं कि बैक एंड साइड में करना चाहते हैं कि लॉग इन पेज पे करना चाहते हैं, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी यहाँ पे करना है उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिए और सिंपली पब्लिश बटन पे क्लिक कर दीजिए, then आपका CSS अप्लाई हो जाएगा। ऐसे ही करके आप Custom JS कोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप JS लिख सकते हैं और सेम प्रोसेस JS का भी है, वैसे ही करके आप पब्लिश करेंगे JS भी लिख सकते हैं, है ना। सेम प्रोसेस आपको HTML के लिए भी होगा। तो प्लगइन मेथड को यूज करके इस तरीके से आप कस्टम कोड लिख सकते हैं WordPress साइट के अंदर, ठीक है। सेकेंड जो मेथड है वो बिना प्लगइन के, उसके लिए क्या करना होगा ना कि हमें यहाँ पे अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइज पे जाना होगा। जैसे हम कस्टमाइज पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए जैसे कस्टमाइज पे गया, लेफ्ट साइड से एक टैब ओपन हो गया, यहाँ पे Additional CSS है। यहाँ पे Additional CSS जैसे ओपन किया ना, यहाँ पे देखिए लिखने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आप जो भी CSS लिखना चाहते हैं लिख के, जैसे आप CSS लिखेंगे उसके बाद यहाँ पे पब्लिश का बटन आएगा, आप पब्लिश कर देंगे। एक्चुअली क्या है कि Custom CSS ही मैनुअली यहाँ पे लिख सकते हैं बिना प्लगइन के। अगर आप JS को लिखना चाहते हैं बिना प्लगइन के तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, उसके लिए थीम फाइल में जाके एक मैनुअली फाइल को ऐड कराना होता है, कॉल कराना होता है, तब जाके हम लिख सकते हैं। तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप लोगों को नीड हुआ तो आप कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा कि JS को कैसे हम बिना प्लगइन को यूज करेंगे, ठीक है। बट सबसे ईजी मेथड है प्लगइन वाला, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि प्लगइन को ऐड करिए और वहाँ से H T M L, C S S, JS जो भी ऐड करना है आप वहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो गाइज I hope so कि ये वाला जो वीडियो है ना काफ़ी आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक तो करिएगा ही, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आने वाली जो भी वीडियो का अपडेट है सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। चलिए गाइज आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।